Ram Ram ji सारे भाई, कैसे अपने? होप सब अच्छे होंगे और अपने घर पे सारे हेल्दी होंगे। तो आज आपके लिए एक अच्छी और स्पेशल फीचरिस्टिक गाड़ी का आप रिव्यू करने वाले हैं और बहुत ही शानदार ये गाड़ी थी, आई थी जब इसने एकदम तहलका मचा दिया था। तो एक नई हुंडई की पेरेंटल कंपनी थी जो किया kia seltos का आज हम रिव्यू करेंगे और आपको इसके बारे में सारी डिटेल्स देंगे कि गाड़ी की क्या क्या खूबियां हैं और क्या क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं। तो वीडियो को पूरा देखना और एंड तक बने रहना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सारी एक एक चीज़ का हम आपको इसके बताते हैं कि क्या क्या इस गाड़ी में हमें मिल जाता है, कितना इंजन मिलता है और और भी बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। तो स्टे ट्यून्ड, आगे पूरी वीडियो देखें। चलिए शुरू करते हैं।
तो गाइज ये इसका एच टी के वेरिएंट है, बेस से जो एक ऊपर वेरिएंट होता है, पेट्रोल वर्जन है ये गाड़ी। और कुछ ऐसी हमें फ्लिप की देखने को मिल जाती है, देख सकते हो आप। इस की में हमें तीन ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, लॉक, अनलॉक और बूट ओपन का। और आप इसको होल्ड करके रखते हो तो गाड़ी स्टार्ट भी हो जाती है। तो ये तो थी जी इसकी की की बात। अब हम इसके टायर साइज़ पे देखें तो आपको मैं आपको बताना चाहूँगा कि ट्यूबलेस टायर हमें आर सिक्सटीन के मिल जाते हैं इसमें, सोलह इंचज़ के, और व्हील कैप देखने को मिल जाती है। ठीक है जी। क्लैडिंग्स की बात करें तो यहाँ पे हमें क्लैडिंग्स देखने को मिल जाती है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, नॉर्मल साइज़ की क्लैडिंग्स देखने को मिल जाती हैं। साइड प्रोफाइल आप देख सकते हो कैसी दिख रही है, ये कुछ साइड प्रोफाइल है इसकी। और अगर हम आगे की बात करें तो आपको यहाँ पे प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को मिल जाते हैं, ये डी आर एल्स देखने को मिल जाते हैं, नीचे फॉग लैम्प्स इंसर्ट हो रखे हैं। ठीक है जी। यहाँ पे थोड़ा ब्लैक ही सा पार्ट आप देख सकते हो, बीच में ब्लैक है और ऊपर और नीचे वाइट, जो पर्सनली काफ़ी मेरे को बताऊँ तो अच्छा लग रहा है। यहाँ पे आपको कुछ सिल्वर इंसर्ट देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होगे। और ये रात में जलती है ये सारी चीज़ें। और यहाँ पे कुछ दांत जैसे ये निकले हुए हैं, ब्लैक पार्ट है पूरा, किया की बैजिंग। तो जी गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो कुछ ऐसी हमें रूफ रेल्स, और आगे से मैं आपको दिखाना चाहूँगा तो गाड़ी कुछ ऐसी दिखती है, देख रहे हो आप। ठीक है जी। साइड प्रोफाइल मैंने आपको बताई दी थी। यहाँ पे हमें ओ आर वी एम्स पे जो साइड इंडिकेटर्स है वो इंसर्ट देखने को मिल जाते हैं।
ठीक है जी, साइड प्रोफाइल की बात होगी अपनी। पीछे की तरफ चलते हैं तो कुछ ऐसा हमें इसका बैक प्रोफाइल देखने को मिल जाता है। seltos की बैजिंग मिल जाती है यहाँ पे, और ये अपनी बैक स्टॉप लाइट्स हो जाती है, रिवर्स पार्किंग की जो लाइट हो जाती है वो यहाँ पे इंसर्ट की गई है, और इंडिकेटर्स यहाँ पे इंसर्ट किए गए हैं। बीच में हमें ग्रेइश है पूरा जो इसको इंटीग्रेट कर रहा है, पूरा जोड़ रहा है इसको, किया के बीच में हमें बैजिंग मिल जाती है। और यहाँ पे हमें सेंसर्स देखने को मिलते हैं। नीचे की तरफ ये क्लैडिंग है पूरी। ये तो थी जी इसकी बैक प्रोफाइल। यहाँ पे हमें इसके रिफ्लेक्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ हो गई है इसकी पूरी आउटर की जो बात थी अपनी। बारिश हो रही है यार, और बारिश में हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, तो देख सकते हो आप साइड प्रोफाइल की। और जो इसका आपको ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी मैं दिखाना चाहूँगा। इतना हमें ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। डायमेंशंस इसकी आपको आपके स्क्रीन पे दिख रही होंगी। तो बाहर की बात हो चुकी है गाड़ी की, अब चलते हैं इसके अंदर, और अंदर वाले फीचर्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि अंदर हमें क्या क्या मिल जाता है। तो लो जी, गाड़ी को खोल लेते हैं पहले तो। आगे हैं गाड़ी के अंदर, आगे जी गाड़ी के अंदर, और कुछ ऐसा माहौल है कि मैंने अभी लगाई नहीं है। तो बीच में हमें किया की बैजिंग मिलती है इसके स्टीयरिंग व्हील पे। की लगाते हैं, लो जी टू टू शुरू हो गया है। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर हम बात करें शुरू में, तो कुछ ऐसा हमें एनालॉग और डिजिटल दोनों तरह का इसमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाता है, जिसमें बीच में एम I D दी गई है। सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो होती हैं, जैसे कि ये आपको दिख रहा होगा जीरो किलोमीटर पर आवर। यहाँ पे हमें स्पीड भी पता चल जाती है, एनालॉग भी और डिजिटली भी। ऊपर हमें रेंज दिखाई दे रही होगी, जैसे छियानवे किलोमीटर सभी ये गाड़ी चल सकती है, तो यहाँ पे रेंज दिखाई गई है। अगर हम इसके जो साइंस की बात करें तो यहाँ पे नीचे एयरबैग्स के वगैरह के और सीट बेल्ट्स के कुछ इन्फॉर्मेशंस आ जाती हैं हमें, और साइन वार्निंग्स भी दिखाता है ये। अगर इस चीज़ की बात करें तो यहाँ पे हमें टेम्परेचर वगैरह और फ्यूल वगैरह का पता चल जाता है। तो काफ़ी बेसिक सा और सिंपल सा मुझे ये एक जो थोड़ा बहुत अट्रैक्टिव लगा इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, क्योंकि सारी चीज़ें हमें अच्छे से यहाँ पे, ये नहीं है कि कुछ चीज़ देखने के लिए हमें अलग से कुछ करना पड़ रहा हो, अच्छे से सारी चीज़ें दिख रही हैं। अब इसको कंट्रोल करने का देख लो भाई, कंट्रोल इसको हम यहाँ से करेंगे। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का हमें दिया गया है बटन यहाँ पे,
यहाँ से आपकी सारी जो चीज़ें होती हैं वो आ जाती हैं। डोर हो गया, जैसे लाइट्स होगी, कन्वीनियंस, सर्विस इंटरवल, सारी बहुत सारे फीचर्स हैं इस गाड़ी के जो आपको पता चल जाता है। तो यहाँ से आप इनको कंट्रोल कर सकते हो। जैसे हम डोर पे जाएंगे तो ऑटो लॉक और ऑटो अनलॉक का ऑप्शन है, ठीक है जी। तो ये कुछ इसके फीचर्स हैं और इन्हीं फीचर्स के मतलब इन्हीं फीचर्स के जो देखते हैं लोग इसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। यहाँ पे पूरा हमें पियानो ब्लैक फिनिश के साथ ये पूरी जो इसकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को और इंफोटेनमेंट सिस्टम को जोड़ती है, एक अच्छी सी पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है। स्टीयरिंग पूरा रैप करवा रखा है, लेदर रैप है। और यहाँ पे किया की बैजिंग मैंने आपको बता दी थी। स्टीयरिंग मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, रिस्पॉन्स मैं आपको चलाने के बाद बताऊंगा। तो अब आ जाते हैं जिसके लाइट वाले पार्ट पे, तो कि लाइट को कंट्रोल करते हैं यहाँ से, ठीक है। तो ये अपना फॉग लैंप्स का हो गया और पासिंग का हो गया और लाइट यहाँ से ऑन हो जाती है, ठीक है जी। एसी वेंट्स देख सकते हैं आप, काफ़ी अलग सा डिज़ाइन है, जो और कार होती है उनसे काफ़ी अलग दिख रहा है। यहाँ पे बाहर थोड़ा ग्रेइश सी फिनिश दी गई है। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि बीच में ये जो चीज़ है ना, ये इस गाड़ी की प्रीमियम प्रीमियमनेस को काफ़ी इंक्रीज़ कर देती है। तो लो जी, अब साइड पैनल पे आ जाता है डोर पे, तो आपको यहाँ पे जो ओ आर वी एम्स है उनको सेट करने का यहाँ से ऑप्शन मिल जाता है और लॉक अनलॉक का ये फीचर्स हैं। यहाँ पे आप अपने मिरर्स के जो बटन होते हैं वो मिल जाते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसका एच टी के वेरिएंट है, तो आपको इसमें ए सी है जो वो मैनुअल मिलता है, आप देख सकते हो। पर इसकी फिनिश काफ़ी अच्छी है, जैसे कि ब्लैक की फिनिश दे रखी है ना जो किया ने, वो काफ़ी अच्छी लग रही है भाई, मेरे को तो काफ़ी अच्छी लगी। आप कमेंट करके बताना अगर आपको भी इसका जो इंटीरियर है उसका फिनिश कैसा लगा, ठीक है। अगर हम आगे की तरफ आए तो आगे भी ये देख सकते हो आप, स्पीकर इंसर्ट कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। और कुछ ऐसा इसका पूरा पैनल मिल जाता है। जो इसका प्लास्टिक यूज़ किया गया है वो मैं कह सकता हूँ कि थोड़ा सा अच्छा है और गाड़ियों के मुकाबले, क्योंकि अंदर जब बैठते हैं तो काफ़ी प्रीमियम फील होता है भाई। गियर बॉक्स की बात करें तो आपको इसमें सिक्स गियर बॉक्स का ऑप्शन मिल जाता है। और रिवर्स गियर अगर आपका एंगेज करना है तो आप इसको ऊपर करके और यहाँ से रिवर्स गियर एंगेज हो जाता है। और कैमरा आप देख सकते हो भाई, इसका क्लियरिटी कैसी है कैमरे की। तो अगर हम इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम पे आए अब, तो इंफोटेनमेंट सिस्टम आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमें कुछ इसके कंट्रोल्स मिल जाते हैं। प्लस
टच स्क्रीन मिल जाता है आपको। और इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के अगर मैं फीचर्स बताऊं तो इसमें आपको एप्पल कार प्ले और एंड्रॉयड ऑटो जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। प्लस आप यू एस बी भी लगा सकते हो और यहाँ से आप इसके साउंड को कंट्रोल्स कर सकते हो। तो सेटिंग्स पे जाते हैं जैसे हम, तो आपको इसके डिस्प्ले के बारे में भी पता चलता है कि क्या क्या ब्राइटनेस है, ब्लू लाइट वगैरह के इसमें फीचर्स हैं। होम स्क्रीन पे जाना तो यहाँ पे आप जा सकते हो। तो ये कुछ इसके फीचर्स हैं। और ये गाड़ी इंफॉर्मेशन भी देती है आपकी कि आपकी गाड़ी का क्या क्या मतलब शेड्यूल है और ये सब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कितनी चली है वो गाड़ी, वो भी दिखाती है इसमें सब कुछ। यहाँ भी आपको सी टाइप चार्जर मिल जाता है और बारह वोल्ट का भी अलग से आपको चार्जर देखने को मिल जाता है। तो आप इसमें ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी भी कर सकते हो, ब्लूटूथ का भी ऑप्शन है। I R V M की बात करें तो कुछ आपको सिंपल सा I R V M मिल जाता है, ऑटो नहीं है ये, देख सकते हो आप। और आ जाते हैं जी यहाँ पे, यहाँ पे आपको अपना सनग्लास होल्डर मिल जाता है, लाइट्स मिल जाती है, ठीक है जी। ये आपको डोर लाइट्स, जब आपको डोर खोलोगे या बंद करोगे तो उस हिसाब से लाइट दी गई है। ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं यहाँ पे, ठीक है। वैनिटी मिरर मिल जाता है। ग्लव बॉक्स की बात करते हैं, ग्लव बॉक्स आपको इतना मिल जाता है, देख सकते हो आप। सफिशिएंट है, not so good और not so bad, ठीक है, सफिशिएंट जगह है। और यहाँ पे आपको बोतल होल्डर नहीं मिलता है, देख सकते हो आप, बोतल आप यहाँ पे नहीं रख सकते हो। और स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं यहाँ पे। मेरे को सबसे अच्छी बात पता है गाड़ी की क्या लगी, ये जो क्रोम और ये जो ग्रेइश जो इसका एलिमेंट है, इसको मतलब गाड़ी के लुक को अंदर से इंटीरियर को काफ़ी एनहेंस करता है। जैसे आपको ये दिख रहा होगा ना, ये सारा पूरा मिला हुआ है, आप इसको खोलोगे तो ये अलग हो जाएगा, देखो। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। और थर्ड साउंड भी अच्छे भाई, जब गाड़ी के जो डोर्स वगैरह सारे हैवी हैं। तो ये तो चीज़ इसके आगे की बात, ठीक है, आगे की हमने सारी बात कर ली है। अब चलते हैं इसके पीछे, और पीछे का मामला दिखाते हैं आपको कि पीछे अपने को कितना हेडरूम, लेग रूम वगैरह सब कुछ मिल जाता है। मैंने आपको यहाँ पे ये भी बताया होगा कि टेक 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 टेक, ये भी देख लो भाई, ठीक है। तो चलो जी अब चलते हैं गाड़ी के पीछे वाली सीट पे। और एक बात तो भूल ही गया यार, हाइट एडजस्टमेंट भी मिल जाता है आपको मैनुअली, ये देख सकते हो आप यहाँ से। और आपको स्टेयरिंग यहाँ पे टिल्ट मिल जाता है भाई, ठीक है, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता, टिल्ट मिल जाता है। तो ये तो जी वाइपर्स मिल जाते हैं यहाँ पे, आप वाइपर्स को कंट्रोल करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। तो आगे का मामला मेरे हिसाब से पूरा कंप्लीट हो गया है। अब पीछे की तरफ चलते हैं और पीछे की तरफ बताते हैं आपको लेग रूम वगैरह के बारे में। कट नहीं करता हूँ यार, सीधा ही चल देता हूँ।
आगे जी अपने पीछे वाली सीट पे, तो पीछे वाली सीट पे आप इंटीरियर देख सकते हो पीछे से कैसा लगता है। आगे पूरा डैशबोर्ड आ रही है कुछ फील। पीछे भी हमें जी एक डोर मिल जाता है ना, लाइट मिल जाती है, सॉरी ये डोर ओपन है इस वजह से जल रही है। ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं, ठीक है। और लेग रूम देख लो भाई, ये लेग रूम मिलता है हमें। मेरे को अगर मेरी बताऊं तो मेरी जो हाइट है वो मेरी बताऊं तो मेरी हाइट है पाँच फुट और सात इंच के लगभग होगी। और मेरे को अच्छा खासा हेडरूम मिल रहा है। छः फीट वाला बंदा भी अच्छा आराम से खा अच्छा आराम से बैठ सकता है मेरे हिसाब से। और पूरी मतलब कंफर्टेबल जगह है, आप देख सकते हो। तीन बंदे तो मतलब आराम से एडजस्ट हो सकते हैं। हेडरूम आपको इसमें नहीं मिलते हैं इस वेरिएंट में, एच टी के वेरिएंट है ये, मैं आपको बताया था पहले भी, एक बार फिर बता देता हूँ। अब जी इसके एसी वेंट्स के प्रीवियस जो पीछे वाले एसी वेंट्स हैं उनकी बात करते हैं। तो जी ये है इसके एसी वेंट्स, देख रहे होगे आप पीछे वाले एसी वेंट्स। और यहाँ पे आपको चार्जिंग भी मिल जाती है, जो सी टाइप अपना चार्जर होता है उससे आप चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे फ़ोन रखने की थोड़ी बहुत जगह दी गई है। तो यहाँ से एक बार आप देख लो जो पूरा आपका डैशबोर्ड कैबिन है वो कैसा दिखता है। और भाई मेरे को पर्सनली बता रहा हूँ, ये स्टीयरिंग व्हील इसका काफ़ी इम्प्रेसिव लगा। तो मैनुअल ये गाड़ी है, पेट्रोल, ठीक है जी, एच टी के वेरिएंट है। अब हम चलते हैं इसके पीछे वाली और इसका जो डिग्गी है वो दिखाते हैं आपको कि वो किस कैसी में दिखती है आपको, कैसा उसमें साइज मिल जाता है, कितना उसमें बूट स्पेस मिल जाता है। तो चलो जी पीछे चलते हैं। आगे जी इसके बूट स्पेस को देखते हैं। और बूट स्पेस आपको ओहो सही अच्छा खासा बूट स्पेस मिल जाता है। और यहाँ पे कुछ इसके बड़ा लैंप भी दिया गया है, थोड़ी बहुत जगह दी गई है कुछ रखने की। और यहाँ पे आपके आराम से तीन लगेज आ सकते हैं, ठीक है जी। ट्रे आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलती है, पार्शियल ट्रे जो होती है। तो ये कुछ मामला था जी kia seltos का।
तो जी गाड़ी हो गई अपनी शुरू, और चलाते चलाते बताते हैं कि गाड़ी की ड्राइविंग एक्सपीरियंस कैसा है, कैसी गाड़ी चलने में है। मैनुअल ट्रांसमिशन था, मैंने आपको बताया था। पेट्रोल वन पॉइंट फाइव लीटर का इंजन है इसमें, जो हमें एक सौ चौदह बी एच पी की पावर और एक सौ चवालीस न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोवाइड करता है।
तो अगर मैं इसके आपको पूरी ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करूँ गाड़ी की, तो पिकअप मेरे को अच्छा लगा गाड़ी का, नो डाउट। जो इसका one point five litre petrol engine है, नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है, काफ़ी स्मूथ और मेरे को काफ़ी मतलब पावरफुल तो नहीं, मतलब बीच बीच का लगा कि अगर आप एकदम थ्रोटल करते हो तो गाड़ी में आपको पता चलता है कि इंजन है वन पॉइंट फाइव लीटर का और न्यूटन मीटर टॉर्क है one point forty one hundred forty four newton metre torque है, तो आपको पता चलता है, फील होती है वो चीज़। और प्लस फीचर्स गाड़ी के जो आपको दिए रखे हैं वो तो है ही भाई कमाल के। और दूसरी बात, एच टी के वेरिएंट है, आपको वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है जिसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो ऐसा करके मैंने आपको जो जो इन्फॉर्मेशन दी है, मैं ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है और डायमेंशंस मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाए थे पहले, और अब इसके प्राइसेस भी आपको दिख रहे होंगे स्क्रीन पे। तो कुछ ऐसा इसका ड्राइविंग एक्सपीरियंस है। अगर आपको एक स्मूथ और फ्यूचरिस्टिक गाड़ी चाहिए तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आपको मतलब सारी इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगी हो और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना यार, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्रिप्शन हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए thank you, have a great day, हंसते रहो, सभी खुश रहो, धन्यवाद।